तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो आपकी स्क्रीन पर पार्ट्स दिख रहा है, आपको इसका नाम जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। और दोस्तों, आपको एक और बात बता दूँ कि जो भी प्लेलिस्ट चैनल की बनी है उसमें जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपके ही ट्रेड से रिलेटेड है। ये ना सोचें कि ये प्लेलिस्ट जो है ऑल कॉम्पिटिटिव EXAM या बीआरओ के लिए या फर्स्ट ईयर के लिए। तो दोस्तों, जो ऑल कॉम्पिटिटिव EXAM के लिए जो भी प्लेलिस्ट बनी है उसमें मिक्स क्वेश्चन है, आपके लिए इम्पोर्टेंट है, उनको भी देखना है। और साथ में ये जो मैं आज वीडियो बना रहा हूँ second year के लिए है, जो भी उनके टॉपिक हैं और सभी के लिए है, इसका ध्यान रखें, इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखना है और चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। तो दोस्तों, इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो को पूरा देखना है। फर्स्ट क्वेश्चन है,
तो दोस्तों जैसे फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन को समझने की कोशिश करनी है। इंजन व गियर बॉक्स के मध्य जो है वो क्लच प्रयोग होता है।
फ्लाई व्हील एक्सल ट्रांसएक्सल द्वारा किसको या किसको फिट किया जाता है, यानी उसके बीच में किसको फिट किया जाता है। फ्लाई व्हील एक्सल और ट्रांसएक्सल के बीच में किसको फिट किया जाता है, तो आपको ये आंसर करना था। तो इसका आंसर यह है क्लच को। इसका ध्यान रखें दोस्तों, कुछ हम पहले सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन देखेंगे, लास्ट में इस वीडियो के आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी देखेंगे ताकि आपके जो टॉपिक भी साथ साथ में क्लियर रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लच के कोई दो कार्य क्या है। दोस्तों, आपको क्लच का कार्य भी आना चाहिए। तो क्लच के क्या कार्य होते हैं, ये इंजन का संबंध गियर बॉक्स से तोड़ देता है, इंजन गाड़ी चलाने का लोड धीरे धीरे बिना झटके दिए लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लच वास्तव में क्या कार्य करता है। तो दोस्तों, आपको पता होना चाहिए क्लच के इंट्रोडक्शन के बारे में कि उसका क्या प्रयोग है गाड़ी में। ये इंजन को गियर बॉक्स से कॉन्टैक्ट व डिस्कनेक्ट करता है, कनेक्ट और डिस्कनेक्ट करता है, यानी अंगेज और डिसंगेज भी इसको कह सकते हैं, इसका ध्यान रखें, ऐसे भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है, अच्छी क्लच की कोई दो विशेषताएं लिखिए। अगर एक अच्छे क्लच है, कोई अच्छा क्लच है, उसकी क्या विशेषताएं होनी चाहिए। ये लोड को सामान्य ढंग से ले, सारी क्लच असेंबली का वजन न्यूनतम हो। नेक्स्ट देखते हैं, क्लच की किस्में लिखिए। दोस्तों, क्लच के जो प्रकार हैं वो कितने प्रकार हैं यहाँ से आप देख सकते हैं, पूरे लेसन का निचोड़ रहेगा ये। Cone clutch, single plate clutch, multi plate clutch, centrifugal clutch और फ्लूइड फ्लाई व्हील क्लच। दोस्तों, ये सारी क्लच की किस्में हैं, ध्यान रखें, वीडियो को पूरा देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंगल प्लेट क्लच के मुख्य भागों के नाम लिखिए। निम्न में से कौन सा सिंगल क्लच प्लेट का मेंबर नहीं है? Driving member, driven member, operating mechanism, fly wheel. तो दोस्तों ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लच फेसिंग किसकी बनी होती है? फाइबर एस्बेस्टॉस की।
तो दोस्तों क्लच में जो फेसिंग होती है वो किसकी बनी होती है? फाइबर एस्बेस्टॉस की, इसका ध्यान रखें, कई बार एस्बेस्टॉस भी दिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ी बड़ी मशीनों में कितनी क्लच प्लेटें होती हैं?
तो दोस्तों कई क्लच प्लेट लगी होती हैं, यानी multi plate multi plate clutch में, इसका ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ी बड़ी मशीनों में क्लच प्लेटें किसमें डूबी रहती हैं जिससे ये ठंडी रह सके? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है तेल में, इसका ध्यान रखें। दोस्तों यहीं से आप समझ सकते हैं, इन्हीं क्वेश्चनों से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार होते हैं, आपको समझने की कोशिश करनी है और लास्ट में खुद क्वेश्चनों को उन जो भी ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए हैं उनका आपको खुद आंसर करके चलना है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लच प्लेट को रिवटिंग करते समय किसका प्रयोग करना चाहिए? तो दोस्तों ड्रिफ्ट व पंच का प्रयोग करना चाहिए, इसका ध्यान रखें। क्लच में, क्लच प्लेट में जो रिफ्टिंग करते हैं उस टाइम। नेक्स्ट है, क्लच के समय से पहले जल जाने के कोई दो कारण लिखिए। दोस्तों क्लच प्लेट जो है वो जल जाती है, उसके क्या कारण होते हैं? क्लच गियर में गाड़ी को स्टार्ट करना, क्लच को ओवरलोड करना, यानी गियर लगा होता है फिर गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो तब भी वो कारण रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लच प्लेट के बेंड हो जाने से क्या कारण है? तो दोस्तों क्लच प्लेट वाइब्रेट करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लच के ड्रैम करने के कोई दो कारण लिखें। तो दोस्तों पायलट बेयरिंग या बुश का जाम होना, प्रेशर प्लेट का टेढ़ा पड़ जाना। नेक्स्ट है, यदि क्लच प्लेट में लगे कुशन स्प्रिंग टूट जाए तो क्या होगा? क्लच प्लेट जल्द इंगेज होगा। नेक्स्ट है, क्लच के स्लिप होने के कोई दो कारण लिखिए। क्लच लाइनिंग का घिस जाना, प्रेशर प्लेट का जाम हो जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लच के चलते समय आवाज़ करने के कोई दो कारण लिखिए। तो दोस्तों क्लच लाइनिंग पर तेल या ग्रीस का लगना, रिलीज बेयरिंग का लूज होना। नेक्स्ट है, क्लच के रैटल करने के कोई दो कारण लिखें। क्लच शाफ्ट का थोड़ा बेंड होना, पायलट बेयरिंग का घिस जाना, ये इसके कारण है। नेक्स्ट है, क्लच के काम न करने के कोई दो कारण क्या क्या है? क्लच प्लेट के अंदर लगे स्प्रिंगों या रबड़ गुटकों का टूट जाना, क्लच के स्प्रिंगों का टूट जाना, तो इसका ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टॉर्क कन्वर्टर की कोई दो विशेषताएं लिखिए। ये टॉर्क को बढ़ा सकता है तथा ये वाइब्रेशन को ख़त्म करता है। क्या हाइड्रोमैटिक ट्रांसमिशन में गियर बदलने की आवश्यकता पड़ती है? तो दोस्तों हाइड्रोमैटिक ट्रांसमिशन में जो है वो गियर बदलने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, केवल रिवर्स गियर लगाना पड़ता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारों में टॉर्क कन्वर्टर टॉर्क को कितना बढ़ाता है? तो दोस्तों 2.5 रेशो वन तक ये उसको बढ़ा देता है, इसका ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों आज अब हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे, आपको खुद आंसर करने की कोशिश करनी है, खुद कोशिश करें, मैं साथ में आंसर भी बता दूंगा। तो दोस्तों बड़ी मशीनों की क्लच प्लेटों की फेसिंग लाइनिंग कि, किसकी बनी होती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number option number B है फास्फोरस ब्रॉन्ज की वो बनी होती हैं बड़ी मशीनों की जो क्लच प्लेटें होती हैं, ध्यान रखना है। और आम जो क्लच होता है जो गाड़ियों में प्रयोग होता है उसकी होती है एस्बेस्टॉस की। नेक्स्ट है क्लच में कितनी एम एम की फ्री प्ले क्लच दी जाती है? तो दोस्तों ऑप्शन दिए हैं दो एम एम, आठ एम एम, उन्नीस एम एम या थर्टी नाइन एम एम। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी उन्नीस एम एम तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है मारुति गाड़ियों में निर्माता क्लच पैडल की फ्री प्ले रखते हैं, कितनी फ्री प्ले रखते हैं? एक से दो एम एम, दो से चार एम एम, चार से छः एम एम, छः से आठ एम एम। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी दो से चार एम एम तक जो है वो जो मैन्युफैक्चर है, निर्माता है, वो फ्री प्ले रखने की अनुमति देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्लच में स्प्लाइंस की रेडियल प्ले कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों ऑप्शन दिया है एक एम एम, दो एम एम, तीन एम एम, चार एम एम। अगर आप क्लच के भाग अच्छे से जानते होंगे और क्लच के बारे में जानते होंगे तो ऐसे क्वेश्चन बड़ी आसानी से कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। मैं कुछ दिनों में ऑल जितने भी इंजन के पार्ट्स रहते हैं हर एक पार्ट्स के लिए अलग-अलग वीडियो लेकर आऊँगा, उसमें उसके पार्ट्स, मटेरियल ये सभी शो किया होगा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी चार एम एम रेडियल प्ले होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्लच प्लेट का रन आउट कितने एम एम से अधिक नहीं होना चाहिए? तो दोस्तों ऑप्शन दिए zero point zero one M M, zero point two M M, zero point four M M, zero point nine M M. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी zero point four M M जो है वो रन आउट होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सी क्लच की किस्म नहीं है? कौन clutch, multi plate clutch, swing clutch या सिंगल प्लेट क्लच? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number C single swing clutch जो है वो क्लच की किस्म नहीं है या क्लच का प्रकार नहीं है, इसका ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्लच प्लेट का लेटरल रन आउट कितने एम एम से अधिक होना चाहिए? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी 0.7 एम एम तक होना से अधिक नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है टॉर्क कन्वर्टर से मिलती जुलती शक्ल वाला होता है। दोस्तों अगर आपने टॉर्क कन्वर्टर को देखा होगा तो आप इस क्वेश्चन का बड़ी आसानी से आंसर दे सकते हैं। ऑप्शन दिया है fluid fly wheel, gears, coupling plate. तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number A fluid fly wheel. Next question है बड़ी गाड़ी में टॉर्क कन्वर्टर टॉर्क को डैश बढ़ाते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पाँच अनुपात एक तक बढ़ा देते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अब लास्ट में आपको इन क्वेश्चनों की आंसर की भी दी गई होगी, अगर दिक्कत होगी तो यहाँ से भी देख सकते हैं। Thank you for watching.